हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल में D F eight application connect नहीं हो रहा है, वो बार बार डिसकनेक्ट हो रहा है, तो आप इस problem को कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे यूज़र के problem आ रही है कि उनकी एप्लीकेशन बार बार डिसकनेक्ट हो रही है, वो कनेक्ट ही नहीं हो रही है, और जिनकी कनेक्ट हो रही है वो बार बार डिसकनेक्ट हो रही है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जाना है। आप यहाँ पर राइट साइड में आप देखेंगे डी एफ एट एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का आइकन दिखाई देगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो आपका प्रोफाइल यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ नीचे एक आपको ऑप्शन मिला है अबाउट का। तो आपको अबाउट पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका जो वर्जन है वो कौन सा है। तो आप यहाँ पर चेक कीजिए कि आपका वर्जन का कौन सा है। तो यहाँ पर आपको वर्जन दिखाई देगा। अब आपको जाना है अपने मोबाइल का जो प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप वर्जन को मैच कर सके। तो यहाँ पर आपको चेक करना है, उसके बाद बैक आना है और प्ले स्टोर पर जाना है आपको। प्ले स्टोर पर जाने के आपको सर्च करना है डी ए फिट एप्लीकेशन। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर अबाउट ऐप पर जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है अबाउट this app, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप वर्जन चेक कीजिए। देखिए आप यहाँ पर हमारे मोबाइल में जो वर्जन था वो वर्जन यहाँ पर नहीं है। तो सबसे पहले आप अपने वर्जन को अपडेट कीजिए। अगर आपके पास ये वर्जन नहीं आ रहा है तो आपको अपने क्या करना है, अपने प्ले स्टोर को ही अपडेट कर देना है। तो यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपडेट दिखाई देगा, तो आप इसे अपडेट कीजिए। ये अपडेट होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट यहाँ पर आ चुका है। तो अपडेट कीजिए इसको। अपडेट होने आपको होने देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको अपडेट होते रहने दीजिए। इसके बाद बैक आइए, यहाँ पर आपको एक सेटिंग करनी है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप सेटिंग पर जाइए। तो सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके मोबाइल में हो सकता है कनेक्शन लिखा हो या शेयरिंग लिखा है, तो आप देख लीजिए। यहाँ पर आप कनेक्शन शेयरिंग पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्विक डिवाइस कनेक्ट। ये बटन आपके मोबाइल में ऑफ होगा तो आपको इसको ऑन कर देना है। अगर ऑन है तो ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह का आपको पेज दिखाई देगा। जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, I agree with continue पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जाना है बैक आना है। उसके बाद आपको जाना है अपने ब्लूटूथ पर। यहाँ पर आप ब्लूटूथ देख सकते हैं। तो ब्लूटूथ को आपको यहाँ पर क्या करना है, ऑन नहीं करना है। आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट दिखाई देंगे। तो यहाँ पर इस सेटिंग खुलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर मोर सेटिंग। तो मोर सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह का दिखाई देगा। अगर आपके मोबाइल में बटन ऑफ है तो आप दोनों तीनों बटन को ऑन कर दीजिए। उसके बाद बैक आइए। उसके बाद आपको जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। याद रखिए आप एडिशनल सेटिंग पर जाइए। अगर आपके मोबाइल में सिस्टम सेटिंग है तो आप सिस्टम सेटिंग पर जाइए। यहाँ पर उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेट एंड टाइम का, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट एंड टाइम का, तो आप डेट एंड टाइम पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेट टाइम जोन ऑटोमेटिकली, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बटन आपके मोबाइल में ऑफ होगा तो आप इसे ऑन कीजिए। उसके बाद टाइम सेट ऑटोमेटिकली, इसको भी आप ऑफ है तो इसको ऑन कीजिए। उसके बाद बैक आइए। बैक आने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, तो आपको बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन का। दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान रखिए आपका मोबाइल रीसेट नहीं होगा। अगर आपके मोबाइल में ये खुलते ही आपको नेटवर्क सेटिंग दिख रहा है तो आप उस पर क्लिक कीजिए, आप रीसेट फ़ोन पर क्लिक मत कीजिए। मगर मेरे मोबाइल में इस तरह का दिखाई दे रहा है तो मैं रीसेट फ़ोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मुझे एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग का, तो आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करना है, ना कि आपको इरेज ऑल डेटा। आप अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपके मोबाइल में कोई भी पासवर्ड या फिंगरप्रिंट होगा तो यहाँ पर आप उसे डाल लीजिए। उसके बाद इस तरह का नीचे पॉपअप शो होगा तो आपको रीसेट नेटवर्क पर क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि आपके नेटवर्क पे जो भी सेटिंग ख़राब होगी वो कंपनी जैसी वापस से हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को यहाँ पर पावर स्विच दबा के यहाँ पर रीस्टार्ट करना है या रिबूट करना है। आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है तो रीस्टार्ट कीजिए, अगर रिबूट का ऑप्शन मिलता है तो रिबूट कीजिए। उसके बाद आप ऑन कीजिए तो आपका जो भी डी ए फिट एप्लीकेशन है यहाँ पर आपके वॉच के साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाएगा और बार बार डिसकनेक्ट भी नहीं होगा। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।